स्टार्ट होता है। तो हमने बेटा प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था कि किस प्रकार जो है जिस मकान में जो बेबी रह रही है उसको कैसे परेशान क्या करता है उस मकान मालिक का लड़का। तो पेज नंबर थर्टी टू ओपन करेंगे बच्चों आप। तो उसमें क्या होता है कि मैंने सोचा यह क्या इतना सहज है, घर में कोई मर्द नहीं है तो क्या इसी से मुझे हर किसी की कोई भी बात माननी पड़ेगी। तो बेबी सोचती है कि भाई यदि घर में कोई मर्द नहीं है तो क्या इस तरह ही मुझे सबकी ऐसी बात माननी पड़ेगी, मैं कल ही कहीं और घर ढूंढ लूंगी। मैं अपने काम पर जाती रही और साथ ही साथ घर भी ढूंढती रही। एक दिन काम पर से मैं लौट रही थी कि तो मैंने देखा कि मेरे बच्चे रोते रोते दौड़ते चले आ रहे हैं। मेरे पास आ वे बोले, मम्मी मम्मी जल्दी चलो, हमारा घर उन्होंने तोड़ दिया। बच्चों की बात से मैं चौंक पड़ी कि यह क्या हो गया। मैंने कहा चलो चलकर देखती हूँ। वहां पहुंचकर देखा कि सचमुच ही घर का सारा सामान बिखरा पड़ा है। वह सब देखकर मैं सिर पकड़कर बैठ गई और सोचने लगी कि बच्चों को लेकर अब मैं कहाँ जाऊं, इतनी जल्दी दूसरा घर भी कहाँ मिलेगा। बच्चों को अपने पास बिठाए मैं रोने लगी। उन्होंने सिर्फ मेरा ही घर नहीं तोड़ा था, आसपास के जो और घर थे उन्हें उन्हें भी तोड़ डाला था, लेकिन उन घरों में कोई ना कोई मर्द या बड़ा लड़का या स्वामी जरूर था, जबकि मेरे यहाँ होते हुए भी कोई नहीं था। तो क्या कहती है बेबी कि मेरे पास सब कुछ था, मर्द भी था मेरा, लेकिन और मेरे भाई बंधु भी थे, लेकिन वे होते हुए भी आज मेरे पास कोई नहीं था जब मेरा घर तोड़ा गया। इसलिए मेरा सामान अभी तक उसी तरह जो है बिखरा पड़ा था, जबकि दूसरे लोग घरों के लोग जबकि दूसरे घरों के लोगों का क्या था कि जो दूसरे घरों के लोगों ने जो है अपना सामान समेट लिया था, लेकिन मेरा सामान ऐसे ही बिखरा पड़ा था। नया घर खोजने निकल गए थे हम, हमें छोड़ वहां सब सब लोग जो है अपना नया घर देखने चले गए थे। हमें छोड़ वहां कुछ ही लोग बचे थे। वे इसलिए रुक गए थे क्योंकि मेरे बच्चों से उन्हें मोह था और घर की वैसी हालत में वे मुझे नहीं छोड़ना चाहते थे। मैं रो रही थी और मुझे रोते देखकर मेरे बच्चे भी रोने लगे थे। ऐसे समय में मेरी मदद को सामने आने वाला मेरा अपना कोई नहीं था। पास ही मेरे दो दो भाई रहते थे। मैं उन्हें मालूम था कि मैं कहाँ रहती हूँ। उन्हें यह भी मालूम था कि वहां के सभी घर तोड़ दिए गए हैं, फिर भी वे मेरी खोज खबर लेने नहीं आए।
मैंने सोचा माँ होती तो देखती मैं आज किस हालत में हूँ, पता नहीं मेरे भाग्य में अभी और कितना कष्ट और दुख भोगना लिखा है। उस दिन फिर कहीं घर खोजना खाजना नहीं हुआ। रात सात आठ बजे भोला दा आया। वह मुसलमान था और पास ही में रहता था। उसका घर भी तोड़ दिया गया था। उसके बाद क्या होता है, भोला दा के वहां आने पर वह हम सब हम लोगों की तरफ का रहने वाला था और मेरे भाइयों और मेरे बाबा को भी जानता था। मेरे बच्चों से उसे बहुत लगाव था। किसको? भोला दा को। भोला दा ने कहा, इस तरह बच्चों के साथ रात में तुम अकेली कैसे रहोगी? इतना कहकर वह वहीं हम लोगों के पास बैठ गया। उस हालत में क्या किसी को नींद आ सकती थी? उस खुली गंदी जगह में हम सब ने ओस में वह रात किसी तरह काट दी। क्योंकि जो है क्या कहती है बेबी की रात में मेरा सामान बाहर फेंक दिया गया था, मेरे पास रहने के लिए कोई जगह नहीं थी, तो मैंने और मेरे बच्चों ने जो है वो सर्दी की रात वहीं पर काट दी बाहर ही ओस में। सवेरे भोला दा ने कहा, तुम जहां काम करती हो वहां के साहब से बात करके देखो ना। मैंने सोचा ठीक ही तो कह रहा है, तातुस ने तो पहले ही कहा था कि रहने के लिए वह मुझे जगह भी दे सकते हैं, एक बार बात करके देख ही लेती हूँ। मैंने उससे कहा, भोला दा तुम ही एक बार चलकर उससे बात कर लो ना, मेरी तो कहने की हिम्मत नहीं होती। भोला दा बोला तो फिर चलो। मैं उसे लेकर चली आई। वह बाहर ही खड़ा रहा और मैं भीतर गई। देखा कि तातुस अखबार पढ़ रहे हैं। मुझे देखते ही वह बोले, क्या बात है बेबी, रोज तो तुम ऐसे नहीं दिखती, तुम्हारा मुंह ऐसे सूखा सूखा सा क्यों है? मैंने उन्हें सारी बातें बता दी कि कैसे हम लोगों के घर बुलडोजर से तोड़ दिए गए हैं और कैसे हमारी सारी रात जो है बच्चों के साथ बाहर हमने ओस में पड़े काटी है। मैंने उनसे कहा, मेरे हाथ साथ मेरी जान पहचान का एक आदमी आया है, आपसे बातें करना चाहता है। मेरी बात सुन तातुस फौरन बाहर गए और भोला दा से बातें कर मेरे पास आए और बोले, तो तुम रात को ही क्यों नहीं चली आई? बच्चों को लेकर रात भर बाहर क्यों रही? तुम्हें रात में ही चले आना था बेबी। खैर अब बताओ कब आ रही हो? मैंने कहा, आप जब कहेंगे। तातुस बोले, अभी आ सकोगी। मैं राजी हो गई और घर जा एक रिक्शा में अपना सामान लाद बच्चों के साथ आ गई। रास्ते में मैं सोच रही थी कि तातुस ही एक बार कि तातुस जो है एक बार ही कहने से तैयार हो गए, अब आगे पता नहीं क्या होगा। तातुस ने छत पर एक कमरा मेरे लिए खाली कर दिया। उस कमरे में अपना सारा सामान जमा मैं खाना बनाने की तैयारी करने लगी। तातुस ने ऊपर आकर देखा तो हंसते हुए बोले, तुम आज खाना न बनाती तो चल जाता।
नीचे तो काफी खाना रखा है। तो क्या कहते हैं तातुस कि अपना खाना अगर अलग से नहीं बनाती तो चल जाता, क्योंकि नीचे जो है काफी खाना रखा है। इसके बाद क्या होता है बेटा, पेज नंबर थर्टी फोर, खाना जो है नीचे बचा हुआ था किचन में तो तुम वही खा लेती। तो इसके बाद जो है तातुस कहते हैं कि मैंने कहा तो क्या हुआ, रखा रहे, दादा लोग खाएँगे। तातुस बोले, रात को एक बार फिर नीचे एक गरम गरम रोटी खिला सकोगी? तो उसने कहा, अभी तक दोनों समय रोटी बनाने वाला कोई नहीं था, तुम जो खाना बना जाती थी उसी को रात में ही खाना पड़ता था। अब तो तुम यहीं आ गई हो तो दोनों समय समय गरम खाना खिला सकोगी। इसके बाद से मैं खाना वाना और अन्य सभी काम अपनी मर्जी से करने लगी, किसी को कुछ भी कहने की जरूरत नहीं होती। तातुस मुझे काम करते देखते तो कभी-कभी कहते, बेबी तुम इतना काम कैसे कर पाती हो, सारा दिन काम करती रहती हो, थोड़ा आकर मेरे पास बैठो। मैं बैठ जाती तो पूछते, बच्चों ने कुछ नाश्ता वास्ता किया कि नहीं, तुमने कुछ खाया वाया, जाओ ऊपर जाकर बच्चों को खिलाओ, फिर आकर अपना नाश्ता करना, जाओ जल्दी जाओ, इतनी देर में हो गई, अभी तक उन्हें कुछ नहीं दिया। वह फिर कहते, यहाँ से थोड़ा दूध ले जाकर उन्हें दे दो। यहाँ आने के बाद से मेरे बच्चों को रोज आधा लीटर दूध मिलने लगा था। यानी कि क्या कहती है बेबी कि उन्हें अब खाना भी अच्छा मिलने लगा था और दूध भी जो है मेरे बच्चों को मिलने लगा था, जब से वह तातुस के घर रहने लगी थी। तो तातुस ने एक दिन कहा, देखो बेबी, इस घर में पहले भी कोई औरत काम कर चुकी है, लेकिन तुम जैसी कोई लड़की अभी तक मुझे नहीं मिली। वह फिर बोले, देखो तुम यह कभी मत सोचना कि तुम यहाँ बस काम पर लगी एक लड़की हो या यह घर किसी और का है, इसे तुम अपना ही समझना। मेरी कोई लड़की नहीं है, मैं तुम्हें अपनी लड़की जैसा मानता हूँ। मैंने सोचा, भला यह भी कोई बात कहने की बात है, यह तो मैं भी जानती हूँ कि यहाँ आकर मैं कितनी सुखी हूँ। सभी हमेशा मेरा ख्याल रखते हैं। कभी तबीयत खराब होती है तो तातुस चिंता में पड़ जाते और मेरा कुछ काम स्वयं करने लग पड़ते। मुझे जबरदस्ती पड़ोस के डॉक्टर के पास भेज देते। डॉक्टर मेरी जांच कर दवा लिख देता और मैं उसकी पर्ची लाकर तातुस को दे देती। वह जल्दी से जाकर मेरे लिए दवा ले आते। दवा सिर्फ लाते ही नहीं बल्कि जिस समय जो दवा खानी है उसे निकाल कर दे भी देते और मेरा आनाकानी करने पर जबरन मुझे खिला भी देते थे। यानी कि जो बेबी और तातुस का जो संबंध था वो बिल्कुल एक घर जैसा संबंध बन गया था। जैसे घर के जो है व्यक्तियों में होता है वैसा संबंध बेबी और तातुस में था।
इसके बाद क्या होता है बेटा, मेरे बच्चे बीमार पड़ते तब भी वह फौरन उनके लिए दवा लेकर आते। घर में काम करने वालों को इतनी अच्छी तरह रखे जा, जाते मैंने कभी किसी को नहीं दे, देखा था। उनके यहाँ मुझे किसी चीज की कमी नहीं थी। तेल, साबुन, खाना पीना, कपड़े वपड़े, किसी भी चीज का अभाव वे लोग मुझे नहीं होने देते। मैं सोचती कि इतने घरों में मैं काम कर चुकी, लेकिन इस घर के लोगों जैसा व्यवहार कहीं नहीं देखा। ऐसा लगता जैसे इस घर की सभी कुछ मैं ही हूँ। पता नहीं इतना अच्छा घर, इतने अच्छे लोग फिर मुझे मिलेंगे या नहीं। इस घर में मुझे सुख ही सुख था, फिर भी कभी-कभी मेरा मन उदास हो उठता। दो मास से मुझे अपने बड़े लड़के की कोई खबर नहीं मिली थी। तातुश शायद यह समझते थे कि एक समझते थे। एक दिन हठात उन्हें उन्होंने पूछा, बेबी तुम्हारा बड़ा लड़का कहाँ रहता है? तुम कभी जाकर उससे मिलती क्यों नहीं? एक बार, दो बार, तीन बार वह पूछे ही जा रहे थे और मैं कोई जवाब नहीं दे पा रही थी। कुछ देर बाद मुंह नीचा किए मैं बोली, मुझे तो पता ही नहीं कि वह कहाँ रहता है। तातुश चौंक कर बोले, यह क्या बेबी, तुम्हें पता नहीं तुम्हारा लड़का कहाँ रहता है? मैंने कहा, उसे जो लोग ले गए थे वे मेरे घर के पास ही रहते थे। मैंने उनसे पूछा था, उन्होंने यह तो बताया था कि वह किस जगह पर रहता है, लेकिन उन्हें उन, उसके घर का नंबर ठीक ठाक मालूम नहीं था। उन्होंने जो जो नंबर बताए थे वहां मैं गई थी, एक बार नहीं कई बार, लेकिन हर बार घूम घाम कर लौट आई। बस इतना भर सुना है कि उस घर के मालिक की यहीं कहीं दवा की दुकान है। मैंने दो एक लोगों से पूछा भी, लेकिन किसी को ठीक से पता ही नहीं। तातुश चिंतित होकर बोले, यहाँ तो दवा की बहुत सी दुकानें हैं। उस दिन तुम्हारे और कुछ उस दिन उन्होंने और कुछ नहीं कहा। अगले दिन सवेरे मुझे बुलाकर उन्होंने कहा, वे लोग जब तुम्हारे लड़के को लेकर जा रहे थे तो उसे छोड़ने से पहले उनसे तुम्हें सब कुछ अच्छी तरह जान समझ लेना चाहिए था। तुम्हें पता है कि ऐसे में न जाने क्या हो सकता है। उसकी बात सुनकर मैं चुप रह गई। कुछ ही क्षण बाद वह बिना मुझसे कुछ कहे बाहर चले गए और तीन एक घंटे के बाद लौटे। कौन? तातुश। बेबी की बात सुनकर जो है वह घर से निकल पड़े और तीन घंटे के बाद निकले लौटे। आते ही वह फौरन आते ही जो क्या हुआ, तातुश जो है तीन घंटे बाद जब लौटे तो आते ही वे फोन करने लग गए। तो क्या हुआ कि, कि मैं किचन में खाना बना रही थी, मैंने सुना वह किसी से बातें कर रहे थे और साथ साथ मुझे बुला रहे थे। बेबी बेबी सुनो। मैंने सोचा वह इस तरह मुझे क्यों बुला रहे हैं। मैं जल्दी से उनके पास जाकर खड़ी हो गई। वह फोन पर बात किए ही जा रहे थे। बातें करते करते वह मुझसे बोले, लो बात करो। मैंने पूछा, कौन है, किसके साथ बात करूं? वह बोले, बात करो न, देखो कौन है। मैंने फोन कान से लगाया, पता नहीं कौन हेलो हेलो किए जा रहा था। मैं उसकी आवाज पहचान नहीं पा रही थी। कान पर से फोन हटा। मैंने तातुश से पूछा, कौन बात कर रहा है? वह बोले, अरे तुम अपने लड़के को नहीं पहचान रही हो?
मैं चौंक कर बोली, ए मेरा बाबू। मैंने फिर फोन कान पे लगाकर कहा, बेटा बेटा, मैं तुम्हारी माँ बोल रही हूँ। वह बोला, माँ माँ कौन? बेबी? मैं बोली, हाँ बेटा, मैं तुम्हारी माँ। बेटा तू कैसा है? वह बोला, माँ मैं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। माँ मैं यह यहाँ अच्छी तरह से हूँ। उसकी बातों से मुझे लगा मेरा लड़का बड़ा हो गया है। उसकी आवाज भी बदल गई थी। दो एक मास में ही वह कितना बदल गया था, उसे देखने की मेरी बहुत इच्छा होने लगी। तातुस भी समझ गए। उन्होंने पूछा, लड़के से मिलने जाओगी? मैं बोली, हाँ, देख लेती तो और भी अच्छा लगता। वह बोले, तो बताओ कब जाओगी? मैंने कहा, आप जब ले जाएंगे। कुछ दिनों बाद अपने लड़के से एक दिन मिलने गई तो देखा वह बाहर पौधों में पानी दे रहा था, दे रहा है। मुझे नहीं लगा कि वह वहां ठीक से है। मैंने सोचा इन लोगों की यह वयस क्या काम करने की है। वयस मीन्स अवस्था, उम्र। तो कहती है कि मैंने सोचा जब मेरा लड़का पौधों को पानी दे रहा था कि इस क्या इसकी आयु काम करने की है, लेकिन मैं कर भी क्या सकती थी। मेरे लड़के ने जल्दी जल्दी पास आकर मुझे प्रणाम किया। अपने भाई बहन को देखकर वह बहुत खुश हुआ। उसके पास से मैं जब चलने लगी तो वह उदास हो गया। मैंने तब सोचा उसे अब उस घर में नहीं रखूंगी, जैसे भी हो उसे अपने पास ही रखूंगी। तातुस शायद यह सब समझते थे, इसलिए बीच बीच में मुझसे उसे फोन कर हालचाल जानने के लिए कहते रहते थे। मैं उसे फोन करती तो वह सिर्फ यह यह जानना चाहता कि मैं कहाँ रहती हूँ, घर का नंबर क्या है। मैं यह सोचकर बात टाल देती कि कहीं वह बिना किसी को बताए मेरे पास आ गया तो तातुस क्या सोचेंगे। इसके बाद क्या होता है, वह बातों बातों में कहने कहते भी थे कि उसकी जो अवस्था है, उम्र है लड़के की, अभी ये काम करने की नहीं है। उनकी यह बात मुझे कुछ दुखी ही करती और मैं सोचती कि इसका मतलब क्या यह है कि उन्हें मेरे लड़के पर विश्वास नहीं है। वह कभी यह क्यों नहीं कहते कि अपने लड़के को कुछ दिनों के लिए ले आओ। वह मुझे और मेरे बाकी दोनों बच्चों को इतना चाहते हैं तो फिर मेरा बड़ा लड़का ही क्यों उन्हें भारी पड़ता है। मैं कुछ समझ नहीं पाती, लेकिन कहती भी कुछ नहीं है। होते होते एक दिन तातुस ने स्वयं ही कहा, तुम अपने बड़े लड़के को काली पूजा पर कुछ दिनों के लिए ले आना। सुनकर मैं बहुत खुश हुई। वह फिर बोले, उसके लिए यही कहीं काम देखो उस जिससे वह रोज तुमसे मिलजुल सके। लेकिन बेबी जानती हो बच्चों से काम कराना गैर कानूनी है, उसे वहां से छुड़ा लाना चाहिए। उसके लिए एक ऐसी जगह काम देखो जहां रहते रहते वह कोई और काम या कुछ लिखना पढ़ना भी सीख सके। ऐसा ही कुछ हमें करना होगा। लेकिन तीन बच्चों को लेकर क्या यहाँ रहना हो सकेगा? मुझे तो नहीं लगता। मैंने कहा, आपने तो कहा था कि मैं यहाँ काम करते करते कहीं और भी दो एक घंटे का काम पकड़ सकती हूँ, तो मैं वैसा ही क्यों ना करूँ? तातुस बोले, उससे क्या होगा बेबी, एक जगह से काम करके आओगी और आकर फिर वही यहाँ खटना होगा, ऐसे में तुम्हारा स्वास्थ्य यहाँ तक ठीक रहेगा? इतनी भाग दौड़ करना ठीक नहीं, और फिर उसकी जरूरत भी क्या है, अभी तो यह सब जैसा चल रहा है वैसे ही चलाओ। तातुस की बातें सुन मुझे बहुत माया होती। मैं सोचती, इस तरह से तो कभी मेरे माँ बाबा ने भी मुझे नहीं समझाया। लगता है पिछले जीवन में वह सचमुच मेरे बाबा ही थे, नहीं तो मेरा अच्छे बुरे की इतनी चिंता क्यों करते। थोड़ी देर बाद तातुश ने फिर कहा, तुम्हें मैंने पढ़ने लिखने का जो काम दिया है तुम वही करती हो। तुम जितना समय यहाँ वहां के काम में लगाओगी उतना लिखने पढ़ने में लगाओ। तुम देखोगी एक दिन जो है वही तुम्हारे काम आएगा। तो तातुस क्या समझाते हैं बेबी को कि एक दिन पढ़ाई लिखाई ही तुम्हारे काम में आएगी और कुछ करने की तुम्हें जरूरत नहीं है। इसके बाद क्या होता है कि इसी से तुम्हारा काम चल जाएगा, तातुस उन्हें बताता है। तो और फिर बेबी यह भी तो सोचो कि तुम्हारे लिखने को लेकर मेरे बंधु तुम्हारा कितना उत्साह बढ़ा रहे हैं। हमेशा कहते रहते हैं कि लिखते जाओ, लिखना बंद मत करो। उन्हें मालूम पड़ेगा कि तुम वह न कर बाहर जा जाकर दूसरे काम कर रही हो तो वे मुझे ही दोष देंगे। कुछ दिन बाद तातुस ने एक दिन मुझे बुलाया और कहा, बेबी तुम अपने लड़के को वहां से ले आओ, मुझे उसका वहां काम करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। क्यों? क्योंकि वह इसी तरह दूसरों के घरों में काम करता रहेगा तो उसका जीवन बर्बाद हो जाएगा, यह ठीक नहीं। तातुस ने आगे कहा, मैं एक शिक्षक हूँ और मैं नहीं चाहूंगा कि बेबी की एक बच्चे का जीवन इस तरह नष्ट, नष्ट हो जाए। बेबी तुम आज ही जाकर उसे ले आओ। मैं उसी दिन जाकर अपने लड़के को ले आई। तातुस उसके लिए कोई अच्छी जगह ढूंढने लगे, कोई ऐसी जगह जहां रहकर वह का, घर का काम करते करते कोई और हुनर या लिखना पढ़ना भी सीख सके। ऐसा घर लेकिन मुश्किल से ही मिलता है। मेरे पास अब मेरे तीनों बच्चे थे, फिर भी मैं खुश नहीं थी। मैं सोचती हम लोगों को खिल खिला पहना तो वह रहे ही हैं और कितना करेंगे हमारे लिए। मुझे सचमुच बहुत बुरा लगता। मैंने तय किया कि जब तक मेरा बड़ा लड़का मेरे पास है तब तक मैं थोड़ा हिसाब से चलूंगी। जितना खाना पहले बनाती थी उतना ही अब भी बनाऊंगी। तातुस समझ गए थे कि वे खाने पीने को लेकर मैं उलझन में हूँ। वह मुझे अपने सामने ही खाने को कहने लगे। कभी कभी वे स्वयं प्लेट में खाना निकाल मुझे देते और उसी समय खा लेने को कहते। उन लोगों का ऐसा स्नेह देख कभी कभी मैं सोचने लगती कि मेरा इतना सुख अभी तक कहाँ था। मैंने इतने घरों में काम किया, लेकिन इस घर जैसा मुझे माहौल कहीं भी नहीं मिला। इसके पहले जहां भी मैं रही वहां काम के लिए मुझे महीना मिलता था, यानी कि काम के लिए मुझे महीने का वेतन मिलता था। वहां यहाँ वहां कुछ नहीं था। तातुस कहते, बेबी मैं यह समझकर तुम्हें पैसे नहीं देता कि महीना दे रहा हूँ, तुम यह कभी मत सोचना कि मैं तुम्हें उस हिसाब से पैसे देता हूँ, तुम बस यही समझो कि तुम्हें जेब खर्च दे रहा हूँ। क्यों कह रहे थे तातुस ऐसा? तातुस इसलिए ऐसा कह रहे थे कि जो बेबी है वो उसको अपनी बेटी जैसा मानते थे। <clears throat> तो आगे क्या कहते हैं, मेरा जेब खर्च तब थोड़ा बढ़ गया जब तातुस के छोटे लड़के अर्जुन दा के दो बंधु भी वहां वहीं रहने लगे। तो जो तातुस के जो छोटे लड़के अर्जुन था उसके भी जो बंधु थे दो वहां पर रहने लगे, तो मेरा जेब खर्च कम तो मेरा जेब खर्च तब थोड़ा बढ़ गया। अर्जुन दा के वे बंधु भी बहुत अच्छे थे, वे भी मुझे चाहते थे, मेरे बच्चों से भी बुला बुलाकर वे बातें करते। उनमें एक का नाम था सुखदीप और एक का था रमन, यानी कि जो तातुस का छोटा बेटा था अर्जुन, तो उसके जो फ्रेंड्स थे, बंधु थे, उनका नाम था सुखदीप और रमन। अर्जुन दा से मुझे वे भी ज्यादा अच्छे लगते और क्यों न लगते, उन्हें चाय पानी खाने के लिए कुछ चाहिए तो फट से मुझसे कहते, जबकि अर्जुन दा ऐसा कि किसी चीज की दरकार होने पर भी कुछ नहीं कहता, बस बिस्तर में लेटा रहता। मैं स्वयं उसके पास जाकर पूछती, अर्जुन दा कुछ ला दूं, चाय पानी खाने को कुछ? वह सिर्फ सिर हिलाकर कभी हाँ कर देते तो कभी ना कर देते थे। उसके बंधु ऐसे नहीं थे, वे मुझे अपने जैसा मानते थे और मैं भी उन्हें अपनी ही तरह समझती थी। उन दोनों में था सुखदीप दा कम बातचीत करने वाला, मुझे लगता वह शर्माता है। रमन दा दूसरी तरह का था, वह इस घर को बिल्कुल अपना घर समझता था। वह मुझे काफी कुछ सिखाता भी, खाने की कई चीजें बनाना उसने मुझे सिखाया। वह मुझसे मेरे बच्चों के बारे में भी बातें करता। वह कहता, देखो अभी वे छोटे हैं, अभी उनका शैतानी करने का समय है, तुम्हें थोड़ा सावधान रहना होगा, उनकी पढ़ाई लिखाई पर नजर रखनी होगी, उन्हें सब समय खेलने मत देना, नहीं तो उनका पढ़ना लिखना चौपट हो जाएगा। रमन दा पहले सोचता था कि मेरे कोई लड़की नहीं है, तीनों बच्चे लड़के हैं। मेरी लड़की का खेलना कूदना धीरे धीरे कुछ दूसरी तरह का होता जा रहा था और कभी कभी वह लड़कियों के कपड़े भी पहनने लगी थी। रमन दा की भूल उस दिन दूर हो गई जब उसने मेरी लड़की को एक गुड़िया खेलते हुए देखा। उसने तातुस से पूछा, बेबी का यह लड़का है या लड़की? उसके हाथ में तो गुड़िया है। तातुस बोले, क्यों तुम्हें मालूम नहीं, यह तो बेबी की लड़की है। रमन दा ने तब हंसकर कहा, तभी तो, और मैं तो समझ बैठा था कि यह भी लड़का है। रमन दा और सुखदीप दा के आने से घर में थोड़ी चहल पहल बढ़ी थी, लेकिन कुछ ही समय के लिए, क्योंकि जल्दी ही उन दोनों ने काम पर जाना शुरू कर दिया। इस बीच मेरा बड़ा लड़का भी मेरे पास से चला गया, क्योंकि उसे एक घर में तातुस ने काम दिलवा दिया था, जहां साहब लोगों ने उसे पढ़ाने का भरोसा दिलाया था। मेरा छोटा लड़का और लड़की भी पढ़कर देर से घर लौटते, लेकिन अब वे बड़े सरकारी स्कूल में जाने लगे थे। अर्जुन दा और रमन दा और सुखदीप दा काम पर से लौटकर फौरन सोने चले जाते। तातुस ने एक दिन मुझसे कहा, तुम बच्चों को लेकर रोज पार्क में थोड़ा घूम आ सकती हो, बच्चे वहां खेलेंगे और तुम्हारा मन भी बहलेगा। उनका उनकी बात मान मैं रोज शाम को पार्क में बच्चों के साथ जाने लगी। पार्क में बहुत सी बंगाली औरतें आती थी। वे वहां उन घरों के बच्चों को घुमाने लाती थी जहां वे काम करती थी। उनमें से कई मुझे देख मेरे पास आती और कुछ इस तरह की बातें पूछती, तुम बंगाली हो, तुम्हारा घर कहाँ है, तुम यहाँ रहती यहाँ अकेली रहती हो, तुम्हारा स्वामी कहाँ रहता है, वह तुम्हारे साथ क्यों नहीं रहता। यहाँ वहां कई जवान लड़के भी आते और उनमें बंगाली भी होते थे। वे भी मुझसे बातचीत करना चाहते और मौका न मिलता तो मेरे बच्चों को बुलाकर उनसे बातें करते। कोई यदि स्वयं आए और मुझसे बात करना चाहे तो उससे बात न करना कैसे संभव है। फिर भी ऐसे लोगों से मैं अधिक बातें नहीं करती और न ही अपने बारे में कुछ बताती, क्योंकि बात करने के पीछे उनका आशय क्या है यह मैं अच्छी तरह से समझती थी। तातुस ने भी मुझसे कह रखा था कि जब भी कभी मैं बाहर घूमने निकलूं तो अनजान लोगों से ज्यादा बातें न करूं। तातुस ने ठीक ही कहा था। मैं भी वैसा ही सोचती थी और देखती थी कि लोग बातों बातों में ऐसी ऐसी बातें पूछने लगते जिनके जवाब देने के मेरी एकदम इच्छा नहीं होती। बीती पुरानी बातें फिर से मन में लाना मुझे अच्छा नहीं लगता। यह सब देखकर अब मेरी बाहर जाने की ही इच्छा नहीं होती, लेकिन बच्चों की खातिर जाना पड़ता था। एक दिन पार्क में मैंने एक लड़की को एक बच्ची के साथ देखा। उसे मैं पिछले कुछ दिनों से देख रही थी। उसके साथ वहां कोई बातचीत नहीं करता था। वह बच्चों को लेकर आती और उसी के साथ खेल खाल कर चली जाती। वह पार्क में आती तो कुछ एक लड़के दे, उसे देखकर आपस में हंसी मजाक करते। वह किसी की ओर देखती तक नहीं थी। वह देखने में नेपालियों जैसी थी, लेकिन उस बच्ची से वह बंगला में बातें करती थी। वह जो लड़की थी वह बांग्ला भाषा में बातें करती थी, जिससे मुझे मालूम हुआ कि वह बंगाली हो सकती है। उसकी वयस बीस बाईस की रही होगी। वयस मीन्स उम्र, अवस्था। और साफ मालूम होता था कि उसका ब्याह नहीं हुआ है। उसे देखकर मुझे बहुत माया होती। मैं सोचती कि इतनी बड़ी लड़की को काम के लिए अकेले इतनी दूर क्यों आना पड़ा होगा। मैंने उसे आवाज देकर बुलाया तो वह खुशी खुशी मेरे पास आकर खड़ी हो गई। मैंने उसका हाथ पकड़ उसे अपने पास बिठा लिया और पूछा, तुम क्या बंगाली हो? उसने हाँ कहा और फिर नाम पूछने पर उसने अपना नाम सुनीति बताया। उस दिन से मैं उससे मेरा अच्छा मेलजोल हो गया और हम एक दूसरे से रोज पार्क में मिलने लगे। किसी दिन न मिल पाने से हम दोनों उदास हो जाते। सुनी सुनीति ने बचपन में ही अपने माँ बाप को खो दिया था। जिस दिन उसका जन्म हुआ था उसी दिन उसकी माँ नहीं रही थी और जब वह एक वर्ष की हुई तो उसके बाबा की मृत्यु हो गई थी। उसे उसके मामा दीदी माँ ने पाल पोस कर बड़ा किया था। दीदी माँ मतलब नानी ने उसके उस, उसे उस लड़की को उसके मामा और उसकी नानी ने पाल पोस कर बड़ा किया था। बचपन में माँ के न रहने से कितना कष्ट होता है वह मैं जानती हूँ। सुनीति जिस दिन अपने घर चली गई उसके लिए उसके एक दिन पहले पार्क में मिली थी और तब तक यह मालूम नहीं था कि वह अगले दिन ही चली जाएगी। उसने मुझसे कहा था, तुम कल अपना पता लिखकर ले आना और मैं भी अपना पता तुम्हें दे दूंगी। मैं अगले दिन जो है गई, अपना पता लेकर पार्क में गई, लेकिन वह नहीं आई, वह चली गई है। यह बात उस समय भी मेरे मन में नहीं आई थी। उसके अगले दिन भी मैंने उसे नहीं देखा। दो दिन बाद देखा कि जिस बच्चे को लेकर वह आया करती थी वह बच्ची अपनी माँ के साथ आई है। तब मुझे लगा कि वह चली गई है। मैंने सोचा उसे शायद मुझसे मिलने का मौका नहीं मिला। वह कर भी क्या सकती थी, जिसके यहाँ रहती थी उन्हीं के कहने पर तो उसे चलना था। सुनीति के न रहने से पार्क में मेरा मन नहीं लगता। मैंने वहां जाना छोड़ दिया। जितना समय मैं वहां बिताती थी उतना मैं पढ़ने लिखने में बिताने लगी। इसके बाद क्या हुआ, अपने एक बंधु के पास कोलकाता भेज दिया था। तातुस हठात एक दिन मुझसे बोले, बेबी तुम्हारी चिट्ठी आई है। मैं आवा अवाक हो उनकी ओर देखती रही और फिर बोली, मेरी चिट्ठी? मुझे चिट्ठी भेजने वाला तो कोई नहीं। उन्होंने बताया कि चिट्ठी कोलकाता से उसके एक बंधु ने भेजी है। मैंने कहा, सुनाइए न, देखो क्या लिखा है उन्होंने। तातुस ने मुझसे बैठ जाने को कहा और फिर चिट्ठी पढ़कर सुनाने लगे। प्रिय बेबी, मैं बता नहीं सकता तुम्हारी डायरी पढ़कर मुझे कितना अच्छा लगा। तो तातुस के बंधु कहते हैं कि बेबी, मैं तुम्हें बता नहीं सकता कि तुम्हारी डायरी जो तुम रोज लिखती थी वो पढ़कर मुझे कितना अच्छा लगा। मैं जानना चाहता हूँ कि इतना अच्छा लिखने लिखना तुमने कैसे सीखा। तुम्हारा लेखन उत्कृष्ट है। उत्कृष्ट मीन्स उच्च कोटि का है।
तुम्हारे तातुस ने सचमुच ही एक हीरा खोज निकाला है। मैं बहुत लज्जित हूँ कि तुम्हें बांग्ला में नहीं लिख सकता। मैं बांग्ला पढ़ सकता हूँ, लिख नहीं सकता। मैं तुम्हारे तातुस से एक वर्ष पढ़ा हूँ। इस वयस में भी तुम्हें चिट्ठी लिखने के लिए बांग्ला लिपि सीखने की इच्छा होती है, पर वह अब संभव नहीं। तुम कुछ किताबें पढ़ पढ़ो और तातुस के पास से बांग्ला अभिधान लेकर रोज उसे पलटा करो। बांग्ला अभिधान, अभिधान क्या होता है? शब्दकोश, डिक्शनरी। कि तुम जो है तातुस से एक डिक्शनरी ले लो बांग्ला भाषा की और रोज उसे पढ़ा करो ताकि तुम्हारा जो शब्द भंडार है वो और भी बढ़ जाए। तुम्हारी कहानी जानने की मेरी बहुत इच्छा होती है। यहाँ मेरे जिन जिन बंधु बांधवों ने तुम्हारी डायरी पढ़ी है वे सभी उसे चमत्कार मानने लगे हैं। मेरे एक बंधु ने कहा है कि वह तुम्हारी रचना को किसी पत्रिका में छपाने की व्यवस्था करेंगे, लेकिन उसके पहले तुम्हें अपनी कहानी को किसी एक मोड़ तक पहुंचाना होगा। आशा करता हूं तुम कभी लिखना नहीं छोड़ोगी। वह यह बात किसी भी दिन मत भूलना कि भगवान ने इस पृथ्वी पर तुम्हें लिखने को भेजा है। आशीर्वाद के साथ यही समाप्त करता हूँ। चिट्ठी सुनकर मैं आवाक रह गई, यानी कि मेरे मुंह से कुछ शब्द ही नहीं निकले। मैं मुझे तो पता ही नहीं था कि मैं इतनी अच्छी लेखिका हूँ। मैंने ऐसा क्या लिखा है भाई जो उन लोगों को इतना अच्छा लगा। उसमें अच्छा लगने की तो कोई बात नहीं, फिर मेरी लिखावट भी खराब है और लिखने में भूलें इतनी कि उसका कोई ठिकाना नहीं, फिर भी उन्हें अच्छा लगा तो क्यों? मेरी कुछ समझ में नहीं आया। मैंने तातुस से पूछा कि मैंने जो लिखा है वह उन्हें इतना अच्छा क्यों लगा? तो तातुस बोले, वह तुम नहीं समझोगी। मैंने कहा, मैं सचमुच ही कुछ नहीं समझती, भगवान ने समझने की अक्षमता ही नहीं दी मुझे, लेकिन मैं समझना चाहती हूँ। तातुस ने कहा, तुम्हें इन बातों को लेकर अभी माथापच्ची करने की जरूरत नहीं है, तुम अपना काम किए जाओ, बस लिखो और पढ़ो, उसी से सब कुछ अपने आप ही तुम्हारे दिमाग में घुस जाएगा। तातुस की बात मैं अनसुनी न करती तो क्या करती। जैसे मुझे घर में करने को कुछ और था ही नहीं। घर में अर्जुन दा, रमन दा और सुखदीप दा तो थे ही, उनके बंधु समित दा, रजत दा, राहुल दा का भी आना जाना लगा ही रहता था। वे सब भी मुझे चाहते थे और मेरे साथ तातुस जैसा ही व्यवहार करते थे। ऐसे में मैं उन्हें खिलाने पिलाने की व्यवस्था छोड़ किताबें कापी लेकर कैसे बैठ सकती थी। एक दिन भूल से तातुस की बात मान दिन ही में उनसे अपने लिखने पढ़ने की बातें करने में लग गई तो एक कांड घट गया। रमन दा उस दिन काम पर से लौटा तो उसे बहुत भूख लगी हुई थी। जल्दी जल्दी हाथ मुंह धोकर वह खाने बैठ गया। खाने।
ने इसका ख्याल नहीं किया और सब सब्जियां उस पर ले ली। क्या हुआ कि मैंने जो है ढककर सब्जी रखी थी कि मक्खी वक्खी न गिर जाए, और भूख के कारण रमणदा ने क्या किया कि वह सब सब्जियां उस पर ही उलट गई। उन सब्जियों में एक गाढ़ी तरी वाली सब्जी थी। उसने जैसे ही रोटी ले, लेकर खाना शुरू किया तो देखा कि तरी प्लेट से नीचे गिरे जा रही है। वह खाना छोड़ अवाक हो उसे देखने लगा। कुछ क्षण बाद उसकी समझ में आया कि वह उल्टी प्लेट में खाना खा रहा है। वह वहीं बैठा न जाने क्या सोच सोचकर खूब हंसने लगा। मैंने तातुस से पूछा, रमणदा किसके साथ बातें कर हंस रहा है? तातुस बोले, और कौन है वहां? मैंने कहा, और तो कोई नहीं है उन्हीं नहीं उस कमरे में। और इतना कहकर मैं वहां चली गई और देखा कि रमणदा हंसे ही जा रहे हैं। मैंने उससे पूछा, क्या हुआ रमणदा? वह कुछ न कहे, बस हंसते रहे। मैंने फिर पूछा, क्या हुआ, बताओ तो सही। वह हंसते हंसते बोला, बेबी देखो मैं कैसे खा रहा हूँ। मैंने देखा तो हंसी के मारे मेरा बुरा हाल हो गया। हंसते हंसते ही आकर मैंने तातुस को बताया कि जोर की भूख लगी होने के कारण रमणदा ने बिना अपनी प्लेट को की ओर देखे उल्टी प्लेट में ही खाना ले लिया और वह भी सुनकर हंसने लगे। वह हम लोगों की तरह ही नहीं हंसते थे, उनकी हंसी अप, उनकी अपनी तरह की थी। धीरे धीरे उन लोगों का हंसना बंद हो गया, लेकिन मेरी हंसी थम नहीं रही थी। यह देखकर तातुस बोले, बेबी तुम क्या हंसती हो, हंसती ही जाओगी? खाली हंसने से ही काम अब सब हो जाएगा? मेरे बंधु की चिट्ठी कितने दिनों में आकर कितने दिनों से आकर पड़ी हुई है, उसका जवाब तुम्हें नहीं देना होगा। मैंने कहा, चिट्ठी? यह चिट्ठी विट्ठी लिखना मुझसे नहीं होगा। तातुस बोले, क्यों नहीं होगा? तुमसे जैसे बने वैसे ही लिखो, लिखते लिखते ही सब ठीक हो जाएगा। मैं सोच में पड़ गई, कभी किसी की चिट्ठी विट्ठी लिखी तो है नहीं मैंने। यदि लिखें भी तो बस जैसे तैसे दूसरों के लिए कुछ प्रेम पत्र लिखे हैं। कुछ समझ में नहीं आता कैसे लिखूंगी, क्या लिखूंगी, कितना गलत लिखूंगी, कितना सही, इसका भी तो कोई ठिकाना नहीं। मैंने तातुस से पूछा, मैं उन्हें क्या बोलकर लिखूंगी? तातुस बोले, यह तुम ही सोचकर देखो, बस इतना ध्यान रखना कि वह मुझसे एक वर्ष बड़े हैं। मैंने कहा, मैं उन्हें जेठू बोलकर लिखूंगी, यानी कि पिता के बड़े भाई।
ताऊ जी, जेठू का मतलब है या ताऊ जी। तातुस बोले, तुम्हारी जैसी मर्ज़ी। मैंने जेठू बोलकर ही अपनी चिट्ठी लिखी। चिट्ठी लिखने का सिर पैर मैं नहीं जानती थी, फिर भी मुझसे जैसे मन पड़ा मैंने चिट्ठी लिखी। तो बच्चों, आज का जो लेक्चर है हमारा यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।